सभी करमजारी साथियों को नमस्कार, एक बार पूने, आप सभी का सिखसा समाचार महारदेग स्वागर, साथियों IFMS 3.0 पर फरवरी की वेतन बिल है, वो प्रोसेस हो चुके हैं सभी के, जिनके भी डाटा वेरिफाई थे, उनका भी, जिनके डाटा वेरिफाई नहीं थे, उ तो इसमें भी IFMS 3.0 पर बहुत सारी शवलियत दी गई है, आप लोग बिल्गो रिवर्ट कर सकते हैं, कटोतियों को आपडेट कर सकते हैं, हाथो बिल्गो दुबारा रिजनरेट कर सकते हैं, फिर उस बिल्गो है, आप ट्रेजरी फोरवर्ड कैसे करेंगे, OTP लगा करके, सारी प्रोसेस, यानि बिल्गो प्रोसेस होने के बाद जो जो IFMS 3.0 पर प्रोसेस की जानी है, जो आपको परक्रियाट डीडियो लेवल पर की जानी है, उसके समद्ध में ये वीडियो लेकर के हम लोग आएं, वीडियो साथी और लंबा बनेगा, लेकिन इसमें हम लोग प बिल्गो रिवर्ट कैसे करें, कटोती को अपडेट कैसे करें, बिल्ग फॉर्वर्ड कैसे होगा, बिल्गी स्टेटस आप लोग कैसे चेक करेंगे, सारा कुछ मैं इस वीडियो बताने वारा हूं साथियों, ठीक है चलिए साथियो वीडियो प्राराम करूं, उससे पहले सानिविद रहेगा चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब वश्य करिएगा अपन लोग देखते हैं आप लोग आई फैमेस 3.0 पे आते हैं तो यहां पे साथियों दो तरह के रोल आते हैं अपने शामने एक तो डीडियो रोल और एचो रोल जैसे ही आप Employee Management पे क्लिक करते हैं तो आपके सामने ऐसा Homepage खुलता है इस तरह बहुत सारे Option आते हैं इसमें सबसे पहला Option आता है Employee Management और Bill अभी आपन लोगों को केवल और केवल इस Bill वाले पे कारिये करना है Bill बनने के बाद जो भी प्रोसेस होनी है वो इस Bill वाले पे होगी कहां पर होगी साथियों डीडियो लेवल पर अब यहां जैसे आप लोग बिल पे क्लिक करते हैं तो Salary Bill, MIS Report, Bill Status सब कुछ आ रहे हैं आप लोग बिल इस्टेडस देख लेएं पहले आपके बिल बने हैं या नहीं भी बने हैं यदि किसी डीडियो के बिल नहीं बने हैं तो यहां इस्टेडस में No Show करेगा आप लोग बिल इस्टेडस पे क्लिक करिएगा जैसे बिल इस्टेडस पे क्लिक करते हैं तो पिछली दो दिनों में यानि 21 फरवरी और 22 फरवरी के दोरान कौन-कौन से आपके बिल बन गए हैं उसका बजट हेड कौन सा है उसका ग्रोस अमाउंट कितना है नेट अमाउंट कितना है और वर्तमान उसकी इस्टेडस क्या है वो आपको यहां पे शो कर देगा पें Derek Bill Approval Submission यानि approval के लिए यानि fulfil इडीडियो लेवल से इस चीज कोthing करना रहेगा Salary Bill जितने भी बने हैं वो सभी इडीडियो लेवल से OTP लगकर करके अप्रू होंगे तभी Treasury जाएंगे ओटो ट्रेजरी नहीं जाने वाले हैं IFMS 3.0 के बिल तो आप लोग गब रहेगे नहीं कि मेरे बिल है वो गलत बन गए है अब अगर ट्रेजरी चलेगे तो क्या करेंगे अपने को headache लेने के अवशिक्ता नहीं है यदि आपके salary बिल बन चुके हैं आप लोग रिवर्ट नहीं कर पाए हैं अभी तक तो कोई issue नहीं है बिल को जब तक आप लोग ठीक तरह से जाच करके उसको approve नहीं करेंगे डिडियो महोदे की OTP लगा करके तब तक बिल है वो ट्रेजरी तक नहीं जाएगा आपके इस तरह पर ही pending रहेगा ठीक है साथ योई इस्तरी कलियर अब आपको सबसे पहला काम करना है view reports यहाँ जो यह आँख का निसान दिख रहा है इस पे जाकर के आप लोग report एक बार चेक कर ले हैं कि हमारे जितने भी head थे elementary setup के जितने भी थे secondary setup के जितने भी करमचारी थे सब का bill है वो process हो चुका है जितने भी pay manager पर आपके ddo में कार्मिक थे उन सबी के bill process हो गया है यदि किसी वेक्ति का bill नहीं बनाना था फिर भी process हो गया है तो आप लोग उसको bill को revert करेंगे कोई गलत bill बन गया है कटोती अपडेट नहीं है फिर bill बन गया है रिवर्ट कैसे करेंगे पहले आपन लोग देख लेते हैं इसमें आप लोग check कैसे करेंगे कि bill बना कैसा है inner outer schedule है वो report check कैसे करते हैं आप लोग इस आँख के निशान पे click करेंगे तो आप लोगों के सामने साथियों ये दो तरीके आँख पे जैसे मैं देखके click कर रहा हूँ यहां आप लोग auto salary या दो तरीके से देख सकता है एक तो status में भी आपको यह आँख का निशान दिखेगा यहां से देख सकते हैं और आप यदि bill process के अंदर auto salary process और auto salary process कौन कौन से हुए वो अगर देखेंगे तो यहां आँख वाले पे निशान पे click करेंगे जैसे click करेंगे तो आपके सामने साथियों है वो inner download होके आएगा यह साथियों inner दिख रहा है इसमें उस कार्मिक का नाम basic, hra, da, income tax cut-outi, gpf, sip, rgss, total deduction, total gross payment कितना उसको मिलना है सारा कुछ जैसा अपना pay manager से bill निकलता था वैसा का वैसा inner निकल रहा है अब आपको outer निकलना है तो outer का option भी आपके साथियों सामने यह उपर ही दिखाए schedule का भी यहां है आपने bill का inner निकाला यहां जैसे ही आप लोग outer पे click करेंगे ठीक बने है आपको लगता है कि मैं जैसा चारा था जैसा कारमी का pay manager पे था जैसी कटोती हैं थी वो सारी वैवारिक है और एकदम ठीक है तो इसको अपने लोग सबसे पहला देख लेता है बिलको forward कैसे करता है ठीक है साथियों जैसे ही आप लोग क्या करिएगा यहाँ salary bill salary bill में salary preparation के अंदर auto salary process के तहत अपने bill बने है तो आप लोग auto salary process पे click करिएगा जैसे ही auto salary पे click करेंगे तो यहाँ आपको financial year select करना है यहाँ आपको month select करना है और group यानि कौन सा bill है वो किस group का है वो है bill मुझे approve करना है जो ठीक है आप लोग search करेंगे search करेंगे तो इस head से इस group के अंदर जो जो bill बने होंगे एक ही bill बनाओ का सब्वाव इसी बात है यह bill बन गया यहाँ इस bill को आप लोगों को forward करना है तो कैसे करेंगे यह एक बार तो आप दुबारा देख लिए report ठीक है एक दम तसलिक कर लें बिल ओके हैं तो यह आपको आगे approve करना है ठीक है साथियों आप लोगों ने यहाँ पे क्लिक किया तो इस पे जैसे आप ने यहाँ जो bill number दिख रहे थे यह bill number पे आपन लोग जैसे ही search करेंगे तो उस head में जो bill बनाओगा वो आपको दिखेगा यहाँ पे कौन से SF में है या CF में है, voted है, क्या है क्या नहीं वो आप लोगों के यहाँ पे देखना है यदि आप लोगों के अपन देख पा रहे हैं कि SF में ही budget है, CA में बजेट नहीं रहता है, तो आप लोग SF ही रखिएगा वो group allocation जहां होता है इसके अंदर group allocation वाला वहाँ जाकर कि आप लोग head को ठीक कर सकते हैं अब यहाँ पे आप लोग click करते हैं bill number पे, तो bill number पे click करते हैं साथ हैं, वो bill खुलेगा वो bill regular type का है किस employee का, उसमें कौन-कौन employee है उसमें जितने employees होंगे उन सभी के नाम, उन सभी की ideas सबका उनका कितना actual payment है current month का कितना है last month उनको कितना मिला था आगले महीने आपको FMS पर ये एक earning की जो reduction की जो है वो exceed दिखेगी जिसमें last month कितना मिला, इस month कितना मिला यदि changes है तो आपको लगेगा कि यहां कुछन-कुछ confusion है तो आप लोग यह देखते हैं कि यह अपना okay है इस कार्मी का, इसमें जित्ते कार्मी का उनका okay है तो यहां साथ हो process पे click करेंगे और यदि mistake है, तो reward का option आपको यहां पे मिलेगा दुबारा बता देता हूँ एक बार साथ ही confusion नहीं हो आप लोग जैसे ही auto salary पे जाएंगे यहां पे financial year, महीना और यहां पे जो भी आपका group पे हो करेंगे search करेंगे, search करते ही साथ हो आपको जो भी उस group में bill बना है वो दिखेगा, इसमें यहां जो blue color का दिख रहा है, number, bill number उस bill number पे click करेंगे, bill number पे click करते ही साथियों आपके सामने यह इस्तती बनेगी, यहां आप इसको उपर किसका इएगा, यहां दो option दिखेंगे reward का और process का, bill में mistake है reward करिए, bill ठीक है process करिए, अब आप जैसे process पे click करते हैं, process पे click करते हैं, आपसे यह तीन तरह की conditions है, वो allow करने होती है, इसका मतलब यह होता है कि bill ठीक है, सब कुछ हैं हमने देख लिया है, यह retirement conditions हैं, इन तीनों को regions को okay करिएगा, और यस कर दीजेगा, यस करते हैं, आपके जो भी डीडियो सर हैं, उनके mobile नमबर पे OTP जाएगा, यह किस स्थ्री में जाएगा, जब आपने role है, यह maker की जगे approver कर रखा हो, यहाँ आपको ध्यान रखना है, bill किस level से forward होगा, approver level से, यदि आपने यहाँ approver level, डीडियो login का role यहाँ रहता है, कई के लोगों के approval ही दिख रहा है, यहाँ maker checker नहीं है, यदि आपके अभी maker level पे काम कर रहे हो, तो यह bill है, वो forward नहीं होगा, OTP नहीं आएगा, आप लोगों को यह approver level रखना है, यह OTP कब आ रहे है, जब मैं approver level पर हूँ, यह देखें साथियों, यदि approver level पर आप लोग नहीं हैं, तो OTP नहीं जाएगा, आप लोगों को bill forward करने के लिए, यह level है, वो approver ही रखना है, approver level पर रखा, डीडियो सर की number पर OTP चले गई, आपने OTP डाले, OTP डालते हैं साथियों, वापस पूछेगा confirm, आप yes करिए, आपका bill है, वो successfully forward हो जाएगा, इसमें request ID आए जाएगी, रोक के हो जाएगा, अब आपका bill है, वो कहां जगया, यह देखिए, office level से, अभी इस level में, कहां पर trade level पर, अपने level पर complete हो चुका है, आप लोग यहां से वापस, आँख वाले पर निशान पर देख सकते हैं, bill की क्या इस्तती है, salary bill था, कौन से मेनेगा था, क्या इस्तती है, किस date को कितने बज़े, आपने है, वो bill को आगे forward किया है, वो आपको यहां पर दिखा देगा, ठीक है साथियों, तो यह process थी, बिल को ठीक है, उस इस्तती में आगे forward करने के तरीका, दुबारा बता दूँ, approver level पर ही, आप लोगों को यह कारिया करना है, तो ही आगे जाएगा, वरना आगे बिल नहीं जाएगा, अब अपन अगली बिल प्रोसेस जान लेते हैं, बिल revert प्रोसेस, यानि बिल mistake हो गया है, तो उसको हम लोग revert कैसे करें, बिल को revert करने का प्रोसेस साथियों यह रहेगा, आप लोग वापस वही जाएगा, salary preparation, अपना बिल बना है, इसलिए अपन लोग इसको ओटो बिल है, वो select करेंगे, ओटो बिल पे करते ही साथियों वही, आपको वापस financial year, month और group select करना है, और search करना है, जैसे आप search करेंगे, तो उस group के अंदर जो बिल बना है, वो आपके सामने आ जाएगा, यहाँ आँख का निसान दिख रहा है, यहाँ से check कर लिजिए, बिल लग दी okay है, तो process करिए, बिल ठीक नहीं है, तो reward करिए, यहाँ आपने देख लिया inner router, अभी इसकी status कहा है, pending for approval, approval के लिए pending बड़ा भी आगे गया नहीं है, एक बार इस्तती और कलिए कर दूँ, जब तक आप लोग approve नहीं करेंगे, तब तक bill treasury नहीं जाएगा, किसी भी इस्तती में, अब आपन reward करना चाहा रहे हैं, तो यहाँ पे जो bill number दिख रहे हैं, हमारे इस group के अंदर bill में, इस bill के अंदर 8 करमचारी है, तो 8 करमचारियों मैं से यदि एक ही करमचारी, आप लोगों को सभी करमचारियों के data को चेक करना है, यदि किसी एक करमचारी का data भी आपको लगता है कि ठीक नहीं है, कटोती ठीक नहीं है, allowance ठीक नहीं है, reduction ठीक नहीं है तो आप लोग क्या करिएगा, बिलको reward करिए, ये process पर करेंगे तो बिल forward होगा, और आप लोग reward पर करेंगे, तो बिल reward हो जाएगा ठीक है, आपने जैसे बिल reward पर क्लिक किया, यहाँ यदि आप document type, description लिखते हैं तो भी ठीक है, नहीं लिखते हैं, तो भी reward हो जाएगा सीधा आप लोग reward पर क्लिक करिएगा जैसे आप लोग reward पर क्लिक करेंगे तो यह आपको comments लिखना होता, क्यों reward कर रहा है मुझे income tax update करना, इसलिए इसको reward कर रहा हूँ, या आप यहाँ या update required कुछ भी, आपको जो ठीक लगे comment लिखिएगा, file upload करने के आप शक्ता भी नहीं रहेगी आप चाहें तो upload कर सकता है, submit करेंगे जैसे आप लोग submit करेंगे, वापस आप से confirmation मागेगा, आप लोग इसको yes कर दीजिएगा जैसे आपने yes किया, आपकी request है वो successfully proceed हो गई, और आपका bill है वो reward हो चुका है, अब देखे साथियों पहले bill कहां दिख रहा था, auto salary process के अंदर यहां पे, अब कहां दिख रहा है, reward के salary bill, अभी यह reward में आ गया, यही bill, आप वापस year और select करके उस group और select करेंगे, तो region rate कैसे होगा, उसका भी में आगे जाके आपको process दिखाऊंगा साथियों, अब अपन ले bill वापस ले लिया, अब करमचारी की कटोती या जो भी mistake थी, उसको update करना है, तो update करने का process देखिये साथियों, reduction update process, मैं आगे की process में आपको reduction update की process दिखाने जा रहा हूँ, इसमें आप लोग देखियेगा, इसमें आपको क्या करना है, यहाँ पे bills के अंदर जाएंगे, sorry, bill में नहीं जाकर के section में, bill के just नीचे section लिखा होता है, नीचे से second number पे, उस section के अंदर salary section, यहाँ पे साथियों ज़िए allowance में mistake है, तो individual करिए, और reduction में mistake है, तो individually reduction में आप लोग उसको update करिए, आप लोग जैसे reduction section individual पे click करते हैं, तो click करते हैं, यह साथियों गुमने लग जाता है, इस पे कुछ होता ही नहीं है, यह ऐसा आपके सामने एक चकर गोल गोल है, वो गुमता रहता, इस चकर से आपको पार यदि पाना है, तो आप लोग एक बार वापस थोड़ा जाए, और यहाँ पे जो यह refresh का option है, यहाँ पे आप लोग एक बार refresh करिए, जैसे इसको refresh करते हैं, यह आप लोग left बटन दबाके reload करेंगे, तो भी आपके यह काम हो जाएगा, आप लोग यहाँ से एक बार refresh करिए, refresh करते साथ यहों, आपके सामने यह list ओटोमेंटिकली खुल जाएगी, ओके, आप इस RJ वाली ID पे क्लिक करते हैं, तो उस करमचारी करमचारी के allowance, deduction, सब कुछ आपको दिखते हैं, आप लोग देखें कि मुझे कहाँ ठीक करना है, जो जो आपको ठीक करना है, जिस भी करमचारी के, जैसे मुझे इस करमचारी के, है वो income tax को ठीक करना है, income tax सही नहीं करता है, तो मैं हैं मुझे, तो मैं यहाँ delete करूँगा, लेकिन यह delete और edit के button कब काम करेंगे, जब आप उसके सामने जो यह tick है, यहाँ उसमें tick करेंगे, जैसे मुझे इस income tax को update करना है, तो मुझे यहाँ select करना होगा, फिर edit या delete पे click करना होगा, आप लोग यह डायरेक्टली एडिट या delete पे click करेंगे, तो कोई response नहीं होगा, आप लोग यह बानके बढ़ दाएंगे या अब तो delete यह नहीं हो रहा है, delete क्यों नहीं हो रहा है, क्योंकि के तयाद उस पे करेंगे अपडेट या एड डिडिक्शन पे आप लोग करते हैं आपने यहां कर रखी है 7600 अब मुझे यहां 15000 या 16000 करनी है तो मैं एड डिडिक्शन करूँगा पहले यह पड़ी है तो नहीं होगी यहां आपको शो हो रही है उसको अपडेट करना है तो यहां तो अपडेट करिए या डिलीट करिए डिलीट करके आप दुबारा भी जोड सकते हैं डिलीट करके दुबारा जोडने की बजाए आप लोग इस पैंसिल की निशान पे क्लिक करिए अपडेट हो जाएगा अब मैंने यहाँ पे डिलीट अब 7600 आपको दिख रहा है साथी हो मैंने अपडेट पे क्लिक किया जैसे अपडेट पे क्लिक किया दिया उनका डाटा खुल गया अब मैंने यहां मन्त है वो सलक कर लिया क्योंकि मुझे वन टाइम काटना है यदि आपको हर महीने यह कटोती करनी है तो आप रिकरिंग पे क्लिक करेंगे यहां पर डेट मंतली वन टाइम करते हैं यह एक फरवली 24 से काटना है कौन सा आपको डिडिक्शन कटोती करनी इंकम टेक्स और फिक्सले अमांट अब मुझ कोई हैं आपके पास जैसे सो लाग कापर पतर वगेरा वगेरी आपके पास कुछ भी रहता है कटोती के सम्मंद में तो आप लोग डाल सकते हैं वरना सीधा ही आप लोग शब्मिट करेंगे तो यह सब्मिट हो जाएगा देखे साथियों कंफर्म मांगेगा आप से कंफर् करना आवश्यक है वन फ़ाम नहीं होगा मेरी पास अनको कमेंट और को कोल साया है कि सार हमारी कर दो क्यों कर रहें सीधा कर रहें हैं अब लोग और नहीं डेट करने का प्रयास करते हैं तो इसको सलेक्त करें जिस भी आप बक्स को करना जा रहें ठीक है साथियों यहां एक समस्या ये भी आ रही है LIC कटो दी कैसे करें LIC कटो दी किसी वो हटा नहीं है जोड नहीं है तो उसका अभी तक मैंने जहां तक analysis किया है मुझे कही option मिला नहीं है यदि इसमें जल्दी update होगा डाल दिया जाएगा तो आपको मैं inform कर दूँगा वीडियो बना देंगे हम लोग उस पर ठीक है साथ हो तो यह था तरीका deduction को ठीक करने का deduction को हटाने का deduction को जोडने का को के साथ हो अब बिल regenerate process आपने ठीक भी कर दी कटोती पहले आपने बिल्को रिवर्ट किया अब कटोती ठीक हो गई अब बिल को हमें दुबारा बनाना है तो इस पे बहुत अच्छी फैसिलेटी दी गए फैमस 3.0 पे बिल्ल है वो हातो हात एक क्लिक में बिल्क वापस regenerate हो रहा है रिजनरेट होके आप उसको process में डालिए सीधर treasury forward करिए हो जा रहा है कोई दिक्कत नहीं आ रही है अपने लोग पहले तो जो pay manager पे auto salary process होते थे रिवर्ट करके छोड़ते थे 24-48 गंटे में वो वापस auto process होता था फिर दी जाता था फिर वहां से अपने को जब तक खाते में नहीं आता तब तक वो projection ही दिखाता था तो काफी उसमें time लगता था लेकिन इसमें अब time नहीं लग रहा है आप लोग देखिये साथियों क्या करना है हम लोगों ने क्या किया था बिल जब रिवर्ट कर रहे थे तो अपने लग वापस auto salary process में जाएंगे बिल में बिल में salary बिल में auto process auto process के अंद लोग इसकी कटोती वगेरा जो भी आपको audition करना था वो कर चुके हैं अब आपके सामने बिल हाजी रहे यहां आपको क्या करना है इस बिल को यहां से select करना है मुझे इस group के बिल को वापस region rate करना है तो यहां जैसे ही मैं region rate पे click करूंगा मातर एक click से region rate पे click करते ही साथिय होगा अभी आप लोग यदि इसके बिल को देखते हैं तो वोई बिल दिखेगा जो पहले बना हुआ था अब आप region rate करते हैं तो region rate करते ही यह डाटा यहां से अट करके यहां पे यहां पे आ जाएगा ओटो वाले में देखिए मैंने जैसे ही region rate किया वहां से अटके डाट की थी उसके अनुसार वापस इनर आउटर शेडियूल आपको दिखने लगेगे यानि हाथो हाथ ही वापस विल है वो जो आपने कटो दियेगी उसको अपडेट की अनुसार रिजनरेट हो चुका है आप लोग याँ देखिएगा ओके लग रहा है वापस इस पे क्लिक करिए वो प्रोसेस करिए ट्रेजडी फॉरवड करिए जो मैं पहले आपको बता चुका हूँ साथियों ठीक है आप लोग वहाँ जैसे क्लिक करते है आँख पे आँख पे क्लिक करते है वापस इनर आउटर आपको दिखता है इनर आउटर ठीक दिख रहा है यह देखिए इनर आ प्रोसेस था सेलेरी बिल के प्रोसेस होने के बाद उसको रिवर्ट करने का उसको चेक करने का अभी कहां पर है क्या इस्तती है सारा कुछ अपन लोग इस वीडियो में जान चुके हैं तो यदि आपको सेलेरी बिल से समझेत किसी भी प्रकार की दिक्कत है इस वीडियो को देखिएगा सारे शमच्यां को आपको समधान मिल जाएगा और सेलेरी बिल के अलावा जितने भी बिल हैं जो भी जैसे डिये हो गया या एरियर हो गया सारे बिल अभी पुराने तरीके से पेई मेनेजर से ही बन रहे हैं आप लोग वहां से बना सकते हैं आपको यहां उसक करने की आउश्यक्ता नहीं है सात्यों ठीक है एक बार पने आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद